अगर आपको भी WhatsApp, Facebook या Instagram पे किसी को Message करने या किसी से Chatting करने में दिक्कत आती है तो आज की Class सिर्फ आपके लिए है क्योंकि आज मैं आपको एक दम बेसिक से English पढ़ना और लिखना बताऊंगी आपको बस इतना करना है कि वीडियो को आपको आखिर तक देखना है एक भी Point उसका Miss नहीं करना वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को Like करके जरूर जाना और चानल को सब्सक्राइब नहीं कि हाओ तो सब्सक्राइब भी कर लेना तो चलिए बिना टाइम बेस के वीडियो स्टार्ट करते है How, How का मतलब होता है कैसे? How यानि कैसे? Are, Are का मतलब होता है हो या है? ठीक है? हो या है? You, You का मतलब होता है तुम या आप तो How are you? तुम कैसे हो? ठीक है? अगर आपको पूछना है किसी से कि तुम कैसे हो? तो इसे आप बोल सकते हैं इंग्लिश में How are you? ठीक है? फिर है I am fine I का मतलब होता है मैं I यानि मैं Am Am का मतलब हुं Am यानि हुं Fine Fine का मतलब होता है अच्छा Fine यानि अच्छा तो I am fine मैं अच्छा हुं या मैं अच्छी हुं I am fine मैं अच्छी हुं फिर है tell me one thing tell का मतलब होता है बताना या बताओ ठीक है और me, me यानि मुझे मी का मतलब मुझे फिर है one, one का मतलब होता है एक thing, thing का मतलब होता है चीज या बात ठीक है कोई चीज या बात को thing कहते हैं तो tell me one thing मुझे एक बात बताओ tell me one thing मुझे एक बात बताओ are you mad are का मतलब होता है हैं या हो ठीक है, are यानी है या हो you का मतलब तुम या आप होता है ठीक है, फिर गए mad mad का मतलब होता है पागल mad यानी पागल are you mad क्या तुम पागल हो अगर आपको किसी को कहना है कि क्या तुम पागल हो तो इसे आप English में Are you mad बोलेंगे फिर है What are you doing What का मतलब होता है क्या What यानि क्या Are का मतलब होता है है या हो फिर है you You का मतलब तुम या आप होता है फिर है doing Doing का मतलब होता है करना काम करना तो What are you doing तुम क्या कर रहे हो तुम क्या कर रहे हो, इसे इंग्लिश में आप what are you doing बोलेंगे फिर है as you wish, as का मतलब होता है जैसा या जैसी as यनी जैसा या जैसी, you का मतलब तुम या आप होता है और wish, wish का मतलब होता है चाहना या इच्छा या मर्जी ठीक है, wish का मतलब ये होता है, तो जैसी तुम्हारी मर्जी, as you wish जैसे कहते हैं न कि जैसी तुम्हारी मर्जी, तो इसे इंग्लिश में बोलते है as you wish, clear है, फिर है what do you think, what का मतलब होता है क्या do यहाँ पर हमारा helping verb है, ठीक है, फिर है you, you का मतलब तुम या आप होता है और think का मतलब होता है सोचना या लगना, तो what do you think, तुम्हें क्या लगता है ठीक है, कहते हैं न कि तुम्हें क्या लगता है, what do you think, इस तरीके से फिर है I am not sure, I का मतलब होता है मैं या मुझे, I am का मतलब होता है हूँ और not यानि नहीं और sure का मतलब होता है यकीन या पक्का, ठीक है, sure यानि यकीन या पक्का, तो I am not sure, मुझे यकीन नहीं है या मुझे पक्का नहीं है I'm not sure कहते हैं न कि मुझे पक्का नहीं है मुझे यकीन नहीं है I'm not sure इस तरीके से I have to play I का मतलब होता है मैं या मुझे half का मतलब वैसे तो होता है कि pass है लेकिन half के साथ अगर to आ जाता है तो वहाँ पर have to का मतलब निकलता है यह करना है यानि कि कोई काम करना है उसके लिए have to आता है फिर गए play play का मतलब होता है खेलना तो I have to play मुझे खेलना है ठीके कहते हैं कि मुझे खेलना है तो उसके लिए English में I have to play आएगा फिर गए don't be over smart don't का मतलब होता है नहीं और फिर गए be तो don't be का मतलब निकलता है मत बनू ठीके don't be यानि मत बनू over smart over का मतलब होता है अधिक या ज्यादा ठीके और smart यानि चालाक या होश्यार तो जिसे कहते हैं कि ज्यादा होश्यार मत बनो या ज्यादा चालाक मत बनो don't be over smart ठीक है, don't be over smart, जादा होश्यार मत बनो या जादा चालाक मत बनो ठीक है, I can read your face, I यानी मैं, क्यान का मतलब होता है, सकता हूँ ठीक है, read का मतलब होता है, पढ़ना, और your यानी तुम्हारा या आपका ठीक है, अब face का मतलब होता है, चहरा I can read your face, मैं आपका चहरा पढ़ सकता हूँ ठीक है, कहते हैं न कि मैं आपका चहरा पढ़ सकता हूँ तो इस English में बोलते हैं, I can read your face Don't worry, don't का मतलब होता है, नहीं, और worry का मतलब होता है, चिन्ता तो don't worry का मतलब होता है, चिन्ता मत करो टोंट वरी चिंता मत करू ठीक है फिर अखेर टोंट वरी अबाउट मी तो डोंट का मतलब तो नहीं हो गया वरी का मतलब हो गया चिंता और अबाउट का मतलब होता है बारे में और मी यानि मेरे या मुझे ठीक है तो मेरे बारे में चिंता मत करू Don't worry about me. ठीक है? अगर आपको किसी को कहना है कि मेरे बारे में चिंता मत करो. Don't worry about me. या आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो कि मेरी चिंता मत करो. ठीक है? Don't worry about me. मेरी चिंता मत करो. ठीक है? फिर है Take care of yourself. Take care का मतलब होता है ख्याल रखना. टेक केर यानि ख्याल रखना ओफ का मतलब होता है का और यॉर्सेल्फ यानि खुद का ठीक है? तो टेक केर अफ यॉर्सेल्फ अपना ख्याल रखना ठीक है? टेक केर अफ यॉर्सेल्फ का मतलब होता है अपना ख्याल रखना वाई नॉट वाइ का मतलब होता है क्यूं, और नॉट का मतलब होता है नहीं, यानि क्यूं नहीं, फिर है लेट मी स्पीक, लेट का मतलब होता है आग्या देना या खोने देना, ठीक है, और मी का मतलब होता है मुझे, स्पीक यानि बोलना, स्पीक का मतलब बोलना, तो लेट मी स्पीक का म मतलब होता है, मुझे बोलने दो, यानि मुझे बोलने दो, मुझे आज्या दो बोलने की, मुझे बोलने दो, let me speak, मुझे बोलने दो, फिर है, I need some money, I यानि, I का मतलब मैं या मुझे, need का मतलब होता है, जरूरत, need यानि जरूरत, some यानि कुछ, some का मतलब होता है, कुछ, और money यानि पैसा, money यानि पैसा, तो I need some money, मुझे कुछ पैसों की जरूरत है, ठीक है, जैसे कहते हैं ना, कि मुझे कुछ पैसों की जरूरत है, तो इसे English में कहेंगे, I need some money, clear है, next है, I am feeling sleepy, I यानि मैं या मुझे, am का मतलब होता है, feeling का मतलब होता है, महसूस करना, ठीक है, और sleepy का मतलब होता है, सोना, जैसे आधी नीद में होतें, तो ऐसे कहतें ना, कि मुझे नीद आने का जिसा महसूस हो रहा है, है ना, I am feeling sleepy, ठीक है, मुझे नीद आ रही है, I am feeling sleepy, ठीक है, फिर गहे, nobody is here, nobody का मतलब होता है कोई नहीं nobody यानि कोई नहीं is का मतलब होता है है और here का मतलब होता है यहाँ तो यहाँ कोई नहीं है nobody is here ठीक है इसे कहना है आपको कि यहाँ कोई नहीं है तो उसे आप इंग्लिश में कहेंगे nobody is here फिर है you are very lucky यू का मतलब होता है तुम या आप, आर का मतलब होता है हो या हैं, वेरी यानि बहुत, वेरी मतलब बहुत, लखी का मतलब होता है भागशाली, लखी यानि भागशाली, तो जैसे कहते हैं न कि तुम बहुत भागशाली हो, यू आर वेरी लखी, ठीक है, तुम बहुत भाग या phone करना Me यानि मुझे ठीक है? और back का मतलब हुता है वापस, जासे आपको कहना है कि मुझे वापस phone करना किसी से कहना है तो उसके लिए call me back मुझे वापस phone करना call me back I have to go I का मतलब मैं या मुझे have का मतलब होता है pass है लेकिन यहाँ पर have to है जिब have to लग जाता है तो have to का मतलब होता है करना है कोई काम करने के लिए have to का स्तमाल होता है go का मतलब होता है जाना तो I have to go मुझे जाना है ठीक है I have to go मुझे जाना है have a nice day half का मतलब है या हो और एक nice यानि अच्छा और day का मतलब दिन, have a nice day, आपका दिन अच्छा हो, या आपका दिन शुब हो, जैसे हमें किसी को बोलना होता है, आपका दिन शुब हो, आपका दिन अच्छा हो, उसके लिए बोलते है, have a nice day, clear है, तो यहाँ पर पूरी होती है, हमारी आज की क्लास, I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा, वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना, और भी इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चानल को सब्सक्राइब कर लेना, और जो लोग भी एकदम शुरुआत से अंग्रेजी सीखना चाते हैं, उन तक के वीडियो जरूर से पहुँचा द झालेजी ना.